दोस्तों, इंटर का रिजल्ट आ चुका है, लेकिन इंटर के रिजल्ट में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो अपने नंबर से खुश नहीं हैं। उनको लगता है कि हमें और नंबर मिलना चाहिए था, जितना हमने लिखा उतना नंबर नहीं मिला। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जो फेल हो गए, जिनका क्रॉस लग गया है। तो फेल होने के बाद क्या करें, inter me fail hone ke baad कौन सा रास्ता हम अपना सकते हैं, पास कैसे हो सकते हैं, साल कैसे बचा सकते हैं। कुछ बच्चे ऐसे भी हैं कि जिनको ग्रेस नंबर, यानी आपने मार्कशीट में देखा होगा कहीं पर स्टार लगा करके और वहां पर कुछ नंबर बढ़ाकर दिया गया, स्टार लगा हुआ, यानी ग्रेस नंबर मिला उनको, grace marks मिला। ऐसे बच्चे के मन में ये सवाल है कि हमको ग्रेस नंबर मिलने से कहीं कोई नुकसान तो नहीं, आगे हमें पढ़ाई करना हो, नौकरी करनी हो, तो ये मार्कशीट हम यूज कर सकते हैं ना, इससे कहीं कोई दिक्कत तो नहीं ना होगी। या फिर कुछ बच्चे ऐसे भी हैं कि जिनको ग्रेस नंबर मिला ही नहीं, जो एक दो नंबर से फर्स्ट नहीं हो पाए, सेकंड हो गए, दो सौ अंठानवे, दो सौ निन्यानवे, दो सौ पंचानवे नंबर पे रह गए, सेकंड रह गए। ऐसे बच्चों को ग्रेस नंबर नहीं मिला तो उनका भी सवाल है कि भाई हमको ग्रेस नंबर क्यों नहीं मिला, मिल जाता तो हम भी पास हो जाते, हमारा भी डिवीजन जो है चेंज हो जाता है। कुछ बच्चे ग्रेस ना मिलने से फेल हुए हैं तो कुछ बच्चे ग्रेस ना मिलने से उनका डिवीजन चूक गया है। तो ये सारे सवाल आपके मन में हैं। और इसके अलावा ये भी एक सवाल बच्चों के मन में है कि नंबर अगर हमको बढ़ाने का ये मन हो कि हम जितना लिखे उतना नंबर नहीं मिल पाए तो नंबर कैसे बढ़ा सकते हैं। तो ये सारी बातें आपको मैं क्लियर करने वाला हूँ इस वीडियो में। सबसे पहले मैं बता दूं, अगर कोई बच्चा फेल हो गया है और अगर वो दो सब्जेक्ट, मैक्सिमम दो सब्जेक्ट में फेल हुआ है, तो उसके पास मौका है कि वह कंपार्टमेंटल का एग्जाम दे करके अपना एक साल बचा सकता है। कंपार्टमेंटल को ही सप्लीमेंट्री एग्जाम भी कहते हैं। तो उसके पास मौका है, लेकिन मैक्सिमम दो सब्जेक्ट में ही फेल बचे। अगर तीन सब्जेक्ट में फेल हैं, चार में फेल हैं, पाँच में फेल हैं, तो ऐसे बच्चे कंपार्टमेंटल का एग्जाम नहीं दे सकते। उनको अगले साल सारे सब्जेक्ट का फिर से एग्जाम देना होगा। 2025 के एग्जाम के लिए जब एग्जाम फॉर्म भराएगा ना, तो उस वक्त ऐसे बच्चों को सीधे एग्जाम फॉर्म भर करके एक्स स्टूडेंट के रूप में और 2025 के इंटर एग्जाम में शामिल हो जाना होगा। अच्छा, मैं ये भी बता दूं कि जो बच्चा एक या दो सब्जेक्ट में फेल है वो भी चाहे तो इस साल कंपार्टमेंटल ना दे करके अगले साल की पूरे सब्जेक्ट की परीक्षा में शामिल हो सकता है। यानी कि जो 2025 के लिए जब एग्जाम फॉर्म, परीक्षा फॉर्म भरना शुरू होगा, उस वक्त वो भी एक्स स्टूडेंट के रूप में फॉर्म भर करके अपने उसी कॉलेज से, प्लस टू स्कूल से, और 2025 के इंटर एग्जाम में शामिल हो सकता है। लेकिन एक से दो सब्जेक्ट में फेल बच्चे चाहें तो अभी जो मार्च अप्रैल में स्पेशल एग्जाम होने वाला है, स्पेशल सम compartmental exam, उसमें भी शामिल होकर के अपना एक साल सेशन बचा सकता है। तो इसके लिए डेट एक से दो दिन के अंदर जारी हो जाएगा, scrutiny के लिए भी जारी हो जाएगा। अब रही बात, ये तो हो गई फेल बच्चों की। यहाँ पर मैं क्लियर कर दूं कि अगर कोई बच्चा मैक्सिमम दो सब्जेक्ट में फेल है और एक एक्स्ट्रा सब्जेक्ट में भी फेल है, तो एक्स्ट्रा सब्जेक्ट को काउंट नहीं किया जाता है। यानी कि अगर दो मेन सब्जेक्ट और एक एक्स्ट्रा सब्जेक्ट, तीन सब्जेक्ट अगर एक्स्ट्रा मिला करके है तो ऐसा बच्चा भी चाहे तो कंपार्टमेंटल दे सकता है। लेकिन अगर तीन मेन सब्जेक्ट में फेल है, चार मेन सब्जेक्ट में फेल है, पांच मेन सब्जेक्ट में फेल है, तो फिर वो कंपार्टमेंटल नहीं दे सकता। अब हम आते हैं scrutiny की तरफ। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं कि जिनका ये दावा है कि हमने काफ़ी अच्छा एग्जाम का पेपर लिखा था, हमको उतना नंबर नहीं मिला, हमको जितना मार्क्स मिलना चाहिए था उससे कम मिला है, तो उसके लिए आप चैलेंज कर सकते हैं। उसको कहते हैं scrutiny. scrutiny के लिए भी डेट आज से कल तक आ जाएगा। scrutiny के लिए अप्लाई करने में आपको पर सब्जेक्ट, प्रति सब्जेक्ट सत्तर लगते हैं। आज तक तो यही लगा है, अब इस साल देखते हैं कितना लगता है। तो सत्तर रुपये लगते हैं, आपको scrutiny के लिए अप्लाई करना होगा। एक सब्जेक्ट के लिए करेंगे अप्लाई तो सत्तर, उस तरह से जितने सब्जेक्ट के लिए करेंगे उतना से गुना कर लीजिए, मल्टीप्लाई कर लीजिए। अब यहाँ पर नुकसान क्या है, scrutiny के लिए जो आता है ना नोटिफिकेशन, उसमें बिहार बोर्ड स्पष्ट लिख देता है कि भाई scrutiny के लिए अप्लाई कीजिएगा तो आपका नंबर घट भी सकता है, बढ़ भी सकता है और यथावत भी रह सकता है। यानी कि नंबर अगर बढ़ सकता है तो घट भी सकता है, या फिर जितना था उतना भी रह सकता है। ये चीज़ें नोटिफिकेशन में ही लिख दी जाती हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। वैसे भी scrutiny में ऐसा नहीं कि कॉपी दोबारा से चेक होती है, दोबारा से चेक नहीं होती है, कॉपी निकाला जाता है। उस कॉपी में देखा जाता है कि जितने आंसर बच्चे ने लिखे थे सारे के सारे आंसर चेक तो हुए हैं ना, उनका अगर नंबर मिलना चाहिए तो नंबर मिला है ना, आंसर पूरा का पूरा या फिर आंसर का कोई हिस्सा, कोई पार्ट अमूल्यांकित यानी अनचेक्ड नहीं ना रह गया है। और एक चीज़ देखी जाती है कि बच्चे को जो कॉपी के अंदर नंबर मिले, अलग अलग क्वेश्चन का नंबर मिला, उन सब का जो टोटल ऐड करके जोड़ करके मेन पेज पर लिखा गया, उस जोड़ने में तो वहीं गलती नहीं ना हुई है, ये देखा जाता है। कॉपी दोबारा चेक नहीं होती है। तो आप ये आ, बिल्कुल ना सोचिए कि हम scrutiny कर देंगे तो हमारी कॉपी दोबारा चेक होगी, ऐसा कुछ भी नहीं होता। नंबर बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, यथावत भी रह सकता है। बिहार बोर्ड खुद लिख देता है नोटिफिकेशन में। अब आते हैं हम grace marks की तरफ। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं तो जिनको पास करने के लिए ग्रेस नंबर मिला, ऐसे बच्चे कंफ्यूज है कि हमको ग्रेस नंबर मिलने से कोई नुकसान तो नहीं ना है। देखिए, ग्रेस नंबर मिलने से नुकसान कुछ भी नहीं है। आपके मार्कशीट में जो पासिंग मार्क्स होना चाहिए, जो डिवीजन होना चाहिए, जो पासिंग मार्क्स का स्टेटस होना चाहिए, वो इंपॉर्टेंट होता है। अब ये ग्रेस नंबर से मिला या किससे मिला, इससे प्रॉब्लम नहीं है ना। आपको आगे एडमिशन कराने में प्रॉब्लम होगी, ना आपको कहीं नौकरी करने में प्रॉब्लम होगी। ये मार्कशीट आपका पास अगर उसमें लिख दिया गया मतलब आप पास माने जाएंगे। अब आगे उससे कहीं कोई दिक्कत नहीं, ग्रेस से पास हो चाहे नॉर्मली पास हो, तो ग्रेस नंबर मिलने से कोई नुकसान नहीं होता, ना एडमिशन में ना नौकरी में। यहाँ पर मैं एक चीज़ और क्लियर कर दूं कि कंपार्टमेंटल का एग्जाम फेल बच्चे दे करके साल तो बचा सकते हैं, लेकिन ऐसे बच्चों को ना तो डिवीजन मिलता है और ना ही जो दूसरे लाभ होते हैं वो मिलता है। जैसे कि इंटर में जो प्रोत्साहन राशि मिलता है वो प्रोत्साहन राशि फिर नहीं मिलेगा। कंपार्टमेंटल से पास करेंगे तो नहीं मिलेगा, एक्स स्टूडेंट के रूप में पास करेंगे तो मिलेगा। डिवीजन और जो अन्य लाभ होते हैं वह कंपार्टमेंटल में नहीं मिलता, ये आपको याद रखना होगा। अच्छा, यहाँ पर मैं ये भी क्लियर कर दूं, कुछ बच्चे पास तो हैं लेकिन उनका नंबर ठीक नहीं है, तो ऐसे बच्चे सवाल करते हैं कि हम क्या कर सकते हैं। तो ऐसे बच्चों के सामने विकल्प है इंप्रूवमेंट का, जिसको समुन्नत परीक्षा भी कहते हैं, जिसको बेटरमेंट एग्जाम भी कहते हैं। ऐसे बच्चे चाहें तो अगले साल 2025 के लिए जब एग्जाम फॉर्म भराएगा ना, उस वक्त अपने उसी कॉलेज प्लस टू स्कूल से मिल करके और बेटरमेंट यानी इंप्रूवमेंट का एग्जाम दे सकते हैं। फॉर्म उनका वैसे ही भराएगा, सबके साथ ही भराएगा, बस फर्क इतना है कि उनको जाकर के स्कूल में कहना होगा कि हम भाई पास हो गए थे पिछले साल, नंबर कम आया था, हमको इस साल इंप्रूवमेंट का एग्जाम देना है। एग्जाम फॉर्म का जो चार्ज होता है नॉर्मली दूसरे लोगों से इंप्रूवमेंट का चार्ज थोड़ा सा ज़्यादा होता है, तो बच्चे इंप्रूवमेंट के रूप में फॉर्म भर देंगे, फिर सारे सब्जेक्ट का एग्जाम देंगे और चाहे तो अपना अच्छा नंबर कर सकते हैं। तो ये चीज़ें हैं। अब यही एक चीज़ और मैं कि बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं कि जिनका एक दो नंबर से डिवीजन छूट गया या एक दो नंबर से क्रॉस लग गया, ऐसे बच्चे सवाल करते हैं कि हमको ग्रेस नंबर क्यों नहीं मिला, grace marks क्यों नहीं मिला। देखिए, grace marks मिलना ना मिलना ये बिहार बोर्ड की इंटरनल पॉलिसी है, उसकी अपनी पॉलिसी है, और बोर्ड की जब अपनी पॉलिसी है तो वो किसी को दे भी सकता है, किसी को नहीं भी दे सकता है। इसमें आपका या किसी का भी कोई रोल नहीं, कोई भूमिका नहीं होती। इसलिए ग्रेस नंबर मिला या ना मिला इसमें हमारा कोई रोल या भूमिका नहीं होती है। इसलिए इस बात के अब चक्कर में नहीं रहना है। आपके सामने scrutiny का मौका आ रहा है, कंपार्टमेंटल का मौका आ रहा है, नंबर बढ़ा भी सकते हैं और चाहें तो अपना कंपार्टमेंटल का फॉर्म भर के अगर फेल हुए हैं तो एक साल बचा भी सकते हैं। फ़ायदा और नुकसान सब मैंने आपको बता दिया। फिर भी अगर कोई डाउट हो कमेंट में पूछ सकते हैं। हम मिलते हैं अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।